हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो जैसे कि लास्ट पार्ट में हमने देखा था, जियान अकेले ही दो एल्फ के प्रिंसेस को डिफीट कर दिया था और श्याओ ए अब नेक्स्ट किंग के लिए सिलेक्ट भी हो चुका है। अब आगे इस हैरान कर देने वाले सीन को देखकर यहाँ पे सभी काफी सरप्राइज हैं। श्याओ ए की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं और अब जियान के साथ आगे जाता है। प्रिंसेस कियानकिन भी कहती है कि तुम काफी स्ट्रांग हो, मैं फर्स्ट टाइम तुम जैसे स्ट्रॉन्ग पर्सन से भी मिल रही हूँ। अगर तुम फ्यूचर में रीइंकार्नेशन लेवल पर चले जाते हो तो फिर तुम काफी पावरफुल हो जाओगे और तब मैं भी तुम्हारा सामना भी नहीं कर सकूंगी। जियान स्माइल करता है और इसके स्टॉर्म ड्रैगन किंग के बारे में सोचता है। प्रिंसेस कहती है कि जब ये छोटी थी फिर इसे बाय चांस स्टॉर्म ड्रैगन का पावर मिल गया था, हालांकि वो ज्यादा कुछ इसके बारे में खास नहीं जानती है, मगर ये कहती है कि शायद होली सी को इस बारे में कुछ पता हो। जबकि कंपटीशन खत्म हो चुका है तो फिर अब एल्फ का न्यू किंग निकलकर सामने आएगा। एलिस भी अब सियाओ ए को कांग्रेचुलेट करती है, इधर कियान किन भी सियाओ ए को कांग्रेचुलेट करती है। अब दूसरे भी सियाओ ए के सामने अपना सर झुकाते हैं। एल्डर मालिन और एल्फ पावर हाउस भी सियाओ ए के सामने झुकते हैं। काफी सारे लोग यहाँ पे सियाओ ए को देखते हैं और इन्हें अंदर ही अंदर बैड फीलिंग आता है, मगर अभी कुछ बोल भी नहीं सकते हैं। एल्फ किंगडम भी काफी पावरफुल किंगडम है और ये भी पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में टॉप पावर हाउसेस फोर्स में से एक है। अब सेकंड एल्डर सियाओ ए और जियान दोनों को लेकर यहाँ से जाते हैं। सेकंड एल्डर इन दोनों को एल्फ के हेडक्वार्टर की ओर लेकर जाते हैं, यहाँ पे एक मेडिसिन हॉल की ओर, ताकि दोनों अपनी इंजरी को हील कर सके। ये दोनों भी कभी हेडक्वार्टर में कदम नहीं रखे हैं। दोनों यहाँ पे आसपास के थिंग को देखते हुए जाते हैं। जैसे जैसे ये वॉक करते हुए जाते हैं, अब ये लोग फॉरेस्ट में आ चुके हैं और यहाँ पे ये एक एंशिएंट ट्री को देखते हैं। ये एंशिएंट ट्री भी एक ह्यूमन बॉडी के जैसा ही दिख रहा है। सेकंड एल्डर मालिन यहाँ पे एक ओल्डर पर्सन याओ को डोर को ओपन करने को कहते हैं। ये एंशिएंट ट्री ऑफ लाइफ है। यहाँ पे एल्फ के गार्डियन काफी कल्टीवेट करते आए हैं। इस ट्री के पास कल्टीवेशन करने से काफी बेनिफिट मिलता है। यहाँ पे डबल बेनिफिट को हासिल किया जा सकता है। सियाओ यहाँ पे एल्डर मालिन से पूछता है कि एल्डर, इलेक्शन हमेशा ही फर्स्ट एल्डर कंडक्ट करते थे, मगर इस बार आप कर रहे हो, क्या कोई प्रॉब्लम है क्या? इस पे एल्डर मालिन कहते हैं पहले तुम दोनों हील हो जाओ, तुम दोनों ने काफी ज्यादा हार्ड वर्क किया है। एल्डर मालिन इसके क्वेश्चन में ज्यादा सरप्राइज नहीं है, ये क्वेश्चन को भी पूछ सकता है। ये जानते हैं कि सियाओ के पास रीइंकार्नेशन सील है और साथ ही होली फ्लेम का पावर भी। एल्डर मालिन यहाँ पे वुडन डोर है, इस पे कंटिन्यू नॉक कर रहे हैं और ओल्ड यावला को कॉल करते हैं। अंदर से अब आवाज आता है, कौन है? तो तुम आ ही गए, तुम्हें टाइम मिल ही गया मुझसे मिलने का। एल्डर मालिन कहते हैं ये याओगुई है। सियाओ ये पूछता है कि ये मेरा सेकंड ब्रदर जियान है, ये कंपटीशन में इंज्योर हो गया है, क्या आप इसे हील कर सकोगे? याओगुई एक काफी अच्छे अल्केमिस्ट है फायर एल्फ के, और इनका मेडिसिन रिफाइनिंग स्किल भी काफी ज्यादा है, इनका सोल पावर भी काफी ज्यादा है। अब सभी अंदर की ओर जाते हैं। याओगुई जियान के बॉडी को चेक करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारा फिजिकल पावर काफी अच्छा है। जियान के हाथों में ब्लड को देखा जा सकता है कि फ्लो करते हुए अब ये जम चुका है। जियान के फिंगर्स पूरे तरह से बर्न हो गया था फाइट के दौरान में। जियान का बॉडी अभी पूरे इंजरी से कवर है। याओगुई कहते हैं कि मैं तुम्हें एक हीलिंग पिल दूंगा, इससे तुम अपने इंजरी को हील कर सकते हो। एक पिल ये निकालते हैं और इसके अंदर भी एनर्जी काफी ज्यादा है। ये पिल भी कोई नॉर्मल पिल नहीं है, ये सिक्स रैंक का इमॉर्टल पिल है, लो ग्रेड का। तुरंत ही जियान भी इसे लेने के बाद इसे एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करता है। मालिन यहाँ पे बैठकर कहते हैं कि ये जियान अकेले ही प्रिंसेस एलिस और कियान किंग दोनों को डिफीट किया है और सियाओ ए इस बार किंग सिलेक्ट हुआ है। याओगुई भी जानते हैं कि कियान किंग के पास ड्रैगन का पावर है, मगर फिर भी वो हार गई है। ये सुनकर याओगुई भी सरप्राइज है। एल्डर कहते हैं कि इसके पास में होली फ्लेम है और साथ ही होली किंग का स्किल भी इसके पास है, तो अब हमारे फैमिली में जो डिसीज है ये हील हो सकता है। ये दोनों कहते हैं कि मेरे होते हुए और तुम्हारे होते हुए अगर हम दोनों मिलकर इन दोनों के साथ में फाइट करें तो फिर बात बन सकता है। एल्डर मालिन कहते हैं तुम दोनों ध्यान से सुनो, तुमने कहा था ना फर्स्ट एल्डर और किंग क्यों नहीं आए थे। ये कहते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वार में हमारी गॉडेस हमारे क्लान को लीड कर रही थी और उस टाइम पे हम होली किंग के साथ में कोऑपरेट करते थे। जब फायर एल्फ किंग आए थे तो फिर डिसीज फैलना स्टार्ट हुआ था और हमें उन्हें दफन करना पड़ गया था। हमने उन्हें एल्फ के एक लायर में दफन किया है। हालांकि हेड मारे गए थे मगर उनका बॉडी इविल फोर्स के कारण से बिल्कुल ही डिस्ट्रॉय हो चुका है और उनका बॉडी में सिर्फ इविल पावर ही है। दोनों एल्डर अभी सैड हो जाते हैं इस बात को कहते हुए। एल्डर मालिन कहते हैं एल्फ लायर में जहाँ पे हेड हमारे किंग दफन है वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इविल फोर्सेस और एनर्जी ही है। एल्फ लायर में इसे प्योरीफाई करने के लिए काफी पावर हाउसेस गए थे मगर कोई भी लौटकर वापस नहीं आया है। हमारे फर्स्ट एल्डर भी इस काम को करने गए थे मगर वो भी नहीं कर सके और वो अपने पावर से अभी वहाँ पे उन इविल फोर्सेस को सील कर रखे हुए हैं। ये सुनकर सियाओ एक काफी सरप्राइज होता है। फर्स्ट एल्डर का पावर फोर्थ लेवल के रीइंकार्नेशन पे है और उनके पावर के साथ भी ये नहीं हो सका है। हर एक रीइंकार्नेशन में कितना का डिफरेंस होता है ये सिर्फ एक रीइंकार्नेशन पावर हाउस ही जानता है। रीइंकार्नेशन लेवल ना सिर्फ एक पर्सन का खुद का स्ट्रेंथ है बल्कि उसका परसेप्शन भी होता है। रीइंकार्नेशन लेवल को बस कुछ वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है। अब ये दोनों इन दोनों एल्डर्स के पावर के बारे में पूछते हैं। इस पे एल्डर कहते हैं याओगुई का पावर थर्ड लेवल के रीइंकार्नेशन पे है और मेरा पावर फोर्थ लेवल के रीइंकार्नेशन पे है। ये कहते हैं कि इस बार हम दोनों तुम्हें अपने साथ लेकर एल्फ लायर में जाएंगे, उम्मीद करते हैं कि तुम दोनों अपने होली फ्लेम का यूज कर सकोगे। जियान यहाँ पे सर हिलाता है और अब आगे के सिचुएशन के बारे में सोचता है कि अगर इस मिशन के लिए सेकंड एल्डर जो कि फोर्थ लेवल के रीइंकार्नेशन पे हैं और याओगुई जो कि थर्ड लेवल के रीइंकार्नेशन पे हैं, ये दोनों साथ में जाने वाले हैं, फिर इसका मतलब है कि वहाँ एल्फ लायर में जो भी इविल पावर है वो काफी स्ट्रांग होने वाला है। जियान कहता है कि होली फ्लेम के मास्टर होने के कारण से इविल पावर को खत्म करना मेरा ड्यूटी है। एल्डर कहते हैं अगर तुम हमारा हेल्प करते हो तो फिर हम फ्यूचर में एंडलेस फायर डोमेन के साथ अलायंस भी फॉर्म करेंगे। ये सुनकर अब जियान भी काफी एक्साइटेड है। अब एल्डर यहाँ पे एक स्टोन बॉक्स को रखते हैं। इसे देखकर सियाओ ए को भी काफी स्ट्रेंज पावर फील होता है। एल्डर कहते हैं ये स्टोन बॉक्स के अंदर एक एल्फ सीड है और इसे तुम दोनों कुछ समय के लिए और इसे तुम दोनों को कुछ समय के लिए रीइंकार्नेशन का पावर मिल जाएगा। ये सुनकर अब सियाओ ए खुश होता है और स्माइल करता है। जियान और सियाओ ए दोनों ही अब इस स्टोन बॉक्स को रख लेते हैं। अब ये लोग इस एंशिएंट ट्री के टॉप पे आते हैं। इस समय में जियान के एम्परर रिंग में भी हलचल स्टार्ट होता है। यह एंशिएंट ट्री के टॉप पे एक लाइट ऑफ डोर है जो कि फॉर्मेशन के जैसा भी दिख रहा है। जियान अब कहता है कि तो फिर क्या ये एल्फ लेयर है? यहाँ पे इनके सामने एक काफी बड़ा सा फॉरेस्ट है और इसमें से काफी खतरनाक पावर को भी फील किया जा सकता है। ये लेयर इन्हें इविल मॉन्स्टर से प्रोटेक्ट कर सकता है, लेकिन अगर एल्डर के साथ कोई एक्सीडेंट होता है फिर इनका फॉर्मेशन भी डिस्ट्रॉय हो सकता है एल्फ किंगडम का।
आगे जाने पे इन्हें गॉडेस याओ जी का स्टेचू भी दिखता है। श्याओ जब इस स्टेचू को देखता है फिर इसका रीइंकार्नेशन का सील काफी सेक करता है। इस स्टेचू के आई को देखने पे Purple Flame निकलता है। इस स्टेचू के पास जो ओल्ड मैन बैठा हुआ है ये ग्रेट एल्डर होना चाहिए, राइट? और इनके सामने जो एक कॉफिन है ये पहले वाले किंग का होना चाहिए। याओगुई अब इन्हें पीछे हटने को कहते हैं। ये great elder hundred metre formation से सराउंडेड है और इविल फोर्स भी इस फॉर्मेशन को छोड़कर बाहर नहीं आ सकेंगे। इधर जियान और सियाओ ये दोनों ही काफी सीरियस हो जाते हैं और भी स्टोन बॉक्स इनके हाथ में होता है। इनका फ्लेम भी रिलीज हो चुका है। एल्डर कहते हैं कि नेक्स्ट अब हम इविल स्पिरिट को अवेकन करेंगे। स्टार्टिंग में होली फ्लेम यूज मत करो, नहीं तो ये इविल स्पिरिट भी सामने नहीं आएगा। अब दो एल्डर अपने अपने फ्लेम को रिलीज करते हैं। इधर जियान और सियाओ ये दोनों ही थोड़ा डर जाते हैं क्योंकि सामने जो बैटल अभी स्टार्ट होगा ये इन दोनों के लेवल से काफी ज्यादा ऊपर का बैटल है। दोनों एल्डर के अटैक से अब जो इविल स्पिरिट काफी सालों से स्लीप में है अब इसमें भी हरकत आता है और ऐसा लगता है कि अब ये जागने वाली है। Purple Flame और ब्लू फ्लेम दोनों ही फ्लेम इन दो एल्डर की बॉडी से रिलीज होकर एयर में खड़ा है। इधर यान और सियाओ ये दोनों ही एंशिएंट ट्री के पीछे खड़े होते हैं। इधर ये दो फ्लेम फॉर्मेशन को हिट करने आगे जाते हैं। यहाँ पे फॉर्मेशन के अंदर में ग्रेट एल्डर अभी भी बैठे हुए ही हैं और इविल स्पिरिट को सप्रेस कर रहे हैं। तुरंत ही अब गोल्डन कॉफिन के अंदर अब हलचल स्टार्ट होता है और अब ऐसा लगता है कि अंदर में जो भी थिंग है ये कॉफिन के बाहर आना चाहता है और इससे निकलकर भागना चाहता है। पूरा ही जगह ही ये फॉर्मेशन से सराउंडेड है और इन दोनों एल्डर के पावर भी इसके अंदर में ही अब्जॉर्ब हो जाता है। ये देखकर तो जियान को यकीन ही नहीं होता, मगर इस फॉर्मेशन का पावर भी काफी अच्छा है। यहाँ पे ग्राउंड भी ऐसा लगता है कि grey colour of death energy से भरा हुआ है। जियान आगे आता है और कहता है कि सीनियर, ये फॉर्मेशन को फोर्स से नहीं तोड़ा जा सकता है, मुझे ट्राई करने दें। जियान एक बैटल फॉर्मेशन मास्टर है तो फिर ये कुछ ना कुछ तो कर ही सकेगा। लेकिन जियान का कोर इंक्रिप्शन अभी टोटल वन लाख पे ही है और यहाँ पे जो फॉर्मेशन है इसके अंदर में two lakh to three lakh core encryption का यूज किया गया है। क्या जियान इसे हैंडल भी कर सकेगा? क्योंकि जियान से टू और थ्री टाइम्स स्ट्रॉन्गर है। याओगुई जियान को कहते हैं कि तुम्हें केयरफुल रहना होगा। जियान सर हिलाता है और अब आगे जाता है। जब ये फॉर्मेशन ब्रेक होगा फिर इसके अंदर से इविल स्पिरिट बाहर निकलकर भागने का ट्राई करेगा, मगर इसे रोकने के लिए एल्डर मालिन और याओगुई दोनों ही रोकने का ट्राई करने वाले हैं। जियान के पावर से अब यहाँ इस जगह का पावर भी शांत होने लगता है। दो एल्डर भी देख सकते हैं कि जियान के बॉडी के अराउंड किसी तरह का इंसिडेंट पैटर्न आना स्टार्ट हो चुका है। जियान नोटिस करता है कि यहाँ पर जो फॉर्मेशन लगा हुआ है इसके अंदर में कोई फॉर्मेशन को स्टोन नहीं ऐड किया गया है इसे कंट्रोल करने के लिए। शायद ग्रेट एल्डर ऐसा ही चाहते थे कि फ्यूचर में कोई आए तो इस फॉर्मेशन को कंट्रोल कर सके। कोर स्टोन को ऐड करके जियान भी इसे कंट्रोल करना स्टार्ट करता है। इधर कॉफिन के अंदर से ब्लैक लिक्विड निकल कर बाहर आना स्टार्ट होता है। इधर दो एल्डर भी रेडी हो चुके हैं अपने फ्लेम को रिलीज करने के बाद। यहाँ पे कॉफिन से अब ब्लैक गैस आना भी स्टार्ट हो चुका है और ये ब्लैक गैस भी फैल ही रहा है। इधर जियान और श्याओ के ऊपर दोनों ही प्रेशर काफी इंक्रीज करता है। इस टाइम पे इस टाइम पे इनका हेयर भी खड़ा हो जाता है पूरे बॉडी का, जैसे कि ये अभी डरे हुए हों। इधर ये घोस्ट अब काफी जोर से चिल्लाता है। जियान श्याओ को कहता है रेडी हो जाओ और अब इसका और श्याओ का दोनों का फ्लेम रिलीज होता है। जियान की एम्बर फ्लेम को देखकर ये इविल घोस्ट भी सरप्राइज है और इधर ही देख रहा है। इसका फायदा उठाकर दो एल्डर अपने पर्पल और ब्लू फ्लेम से तुरंत इस इविल घोस्ट को हिट करते हैं इसे प्योरीफाई करने के लिए, मगर इविल घोस्ट भी अपने इविल पंजे से अटैक करता है। इधर दो एल्डर का फ्लेम जाते हुए एक दूसरे के साथ में मर्ज हो जाता है और अब एक एल्फा बर्ड को जन्म देता है। दोनों अटैक जाकर अभी हिट करते हैं। इधर जियान भी छुपा हुआ है और फॉर्मेशन को कंट्रोल करता है। इस इविल घोस्ट को और ज्यादा सप्रेस करता है। इविल घोस्ट का रियल बॉडी भी निकलना स्टार्ट हो चुका है। अब तो काफी इविल ऑरा फैलता है, जैसे कि पूरे सन को कवर ही कर लेगा। एक काफी बड़ा सा विल्ड बीस्ट यहाँ इस अल्टर के पास आता है और इसके बॉडी भी काफी बड़ा है। एक तरह का ये एंशिएंट बीस्ट है जो कि सिक्स और सेवन लेवल के रीइंकार्नेशन पावर को पोजेस करता है। इधर जियान और श्याओ भी इस सीन को देखते हैं, जबकि ये लोग ग्राउंड पे फाइट कर रहे हैं और जियान फॉर्मेशन का यूज कर रहा है तो ये काफी थिंग को हाइड कर सकता है, जैसे कि ये खुद को हाइड कर सकता है और दूसरों को भी। अभी इस बात को ये घोफ्ट भी नोटिस नहीं किया है। इधर एल्डर्स कंटिन्यू इस इविल घोफ्ट पर डैमेज करने का ट्राई कर रहे हैं और इसके पावर को प्योरीफाई करने का। जियान यहाँ पे फॉर्मेशन के अंदर में फॉर्मेशन बीस्ट को फॉर्म कर चुका होता है। इधर जब यहाँ पे ग्रे पावर फैल जाता है, फिर ये इविल घोफ्ट भी बीस्ट को नोटिस करता है, थंडर फॉक्स को, जो कि इसके और ही देख रहा है। एल्डर मालिन कहते हैं, तुम्हारा ओपोनेंट मैं हूँ, ध्यान दो यहाँ पे। जबकि स्पिरिट बीस्ट अब और भी ज्यादा सॉलिड होता जा रहा है। फिर जियान अपने एम्बर फ्लेम को भी काफी फास्ट रिलीज कर रहा होता है। इधर डार्क बॉडी पे एक क्रिस्टल थिंग को देखा जा सकता है। ये क्रिस्टल भी इस इविल शैडो के कारण से ही बॉडी में फॉर्म हुआ है। इधर एल्डर इसके बॉडी को देखते हैं और कहते हैं, ये तो पहले वाले किंग का बॉडी है और इस बॉडी से अब Purple Flame रिलीज होता है, जो कि इन एल्डर्स के फ्लेम से ही पावरफुल है। तुरंत ही अब ये एल्डर अपने शील्ड को क्रिएट करते हैं और अब पीछे की ओर हटते हैं। एल्डर मालिन कहते हैं, जियान आगे का काम तुम्हारे ऊपर ही है। दोनों एल्डर जियान के पीछे ही अपीयर होते हैं और इनका रीइंकार्नेशन का पावर जियान के बॉडी में फ्लो करना स्टार्ट करता है। ये रीइंकार्नेशन का पावर जियान के बॉडी में एक रिवर के जैसा फ्लो करता है। तुरंत ही अब जियान इस पावर को फॉर्मेशन के स्पीड के अंदर डालना स्टार्ट करता है। अब फॉर्मेशन में फ्लक्चुएशन में जो रिलीज होता है ये इविल स्पिरिट को भी डरा कर रख देता है। जियान ऑलरेडी काफी स्ट्रॉन्ग है और इसका होली फ्लेम भी। जबकि अब रीइंकार्नेशन का पावर इसके बॉडी में आया है, फिर ये ज्यादा पावर को रिलीज कर सकता है। जियान इस टाइम पे होली फ्लेम के सोर्स पावर को भी डाल रहा है फॉर्मेशन के अंदर में। इविल घोस्ट भी कहता है, तुम इस फॉर्मेशन को कैसे कंट्रोल कर सकते हो, ये तो नहीं हो सकता है। इस टाइम पे जियान भी नोटिस करता है जो होली फ्लेम के पावर को और साथ ही फेंजुए के पावर को जियान को शो कर रहा है। ये बिल्कुल भी डिफरेंट है पहले से। जब से जियान को रीइंकार्नेशन का पावर मिला है, दो एल्डर से अभी ये देखता है कि इस पावर के साथ जियान फेंजुए के काफी स्किल को यूज कर सकता है और इसके पावर को भी। जियान इस टाइम पे छह होली फ्लेम के पावर को यूज करता है। पांच होली फ्लेम तो इसके बॉडी में ही है और एक होली फ्लेम ये सियाओ के बॉडी से इसका पावर का यूज कर रहा है। अब एक कॉल्ड्रॉन अपीयर होता है और जियान इसके अंदर में छह होली फ्लेम के सोर्स पावर को ऐड करता है। एल्डर भी देखकर कहते हैं कि ये लड़का होली फ्लेम के पावर को काफी हाई लेवल पे मास्टर किया है। एल्डर कहते हैं जियान फ्यूचर में एक फाइटिंग गॉड भी बन सकता है। ऊपर इस स्काई में अब टोटल छह फ्लेम रूनेस अपीयर होते हैं और इसमें एक होली फ्लेम नेट बनता है। इसके अंदर में छह होली फ्लेम का पावर है और साथ ही छह फ्लेम रूनेस का भी पावर ऐड है। इधर इविल शैडो अब ये देखकर काफी एंग्री होता है। इविल घोस्ट अभी इविल रेस से कोई एक प्योर ऑफ इविल क्रिएचर नहीं है, बल्कि काफी इविल एनर्जी और थॉट से बना हुआ है। इविल घोस्ट किस होली नेट के पावर से अपने कॉफिन के अंदर में जाना पड़ जाता है। इस टाइम पे इस टाइम पे ग्रेट एल्डर जो कि यहाँ पे काफी शांत होकर बैठे हुए थे, अब ये भी अपनी आंखों को खोलते हैं और इनके बॉडी के अंदर में जो इविल एनर्जी चला गया था अब ये बाहर आता है ब्लड के साथ में।
इनके मुंह से, और इनका ब्रीथिंग भी अब नॉर्मल हो चुका है। अब बिना किसी इविल स्पिरिट के ये जगह भी शांत हो चुका है और जियान आराम से फॉर्मेशन के पावर को कंट्रोल कर रहा है। ग्रेट एल्डर यहाँ पे मालिन और याओगुई को देखकर दोनों ही थैंक्स कहते हैं। अब कुछ मिनट्स बीत जाते हैं और कोई भी हलचल नहीं होता इस एल्फ लेयर के अंदर में। इस एल्फ लेयर के अंदर में ग्रेट एल्डर अब जियान और सियाओ को देखकर पूछते हैं कि ये दोनों कौन है। एल्डर मालिन कहते हैं ये सियाओ ए है और ये नेक्स्ट किंग के लिए सिलेक्ट हुआ है कॉम्पिटिशन से, और ये जियान है एक ह्यूमन, इसके पावर को कम नहीं समझा जा सकता है। ये सुनकर अभी सियाओ ए की ओर देखते हैं और कहते हैं reincarnation seal of goddess Xiao ji अच्छा है। जब जियान को ओर देखते हैं फिर कहते हैं इसके बॉडी से तो होली फ्लेम का स्मेल आ रहा है। ग्रेट एल्डर जियान को काफी ध्यान से देखते हैं और इन्हें फाइव कलर ऑफ फ्लेम दिखता है। ग्रेट एल्डर जियान के बॉडी को काफी ध्यान से देखते हैं और काफी इंटरेस्ट भी ले रहे हैं और ये जियान के होली फ्लेम को देखकर गेस भी कर लेते हैं कि कौन कौन सा होली फ्लेम है, जैसे कि ghost soul flame, fire heart flame और भी सारे, मगर ये लाफ्टर फ्लेम को गेस नहीं कर पाते। जियान भी थोड़ा नर्वस हो जाता है, ये भी ज्यादा थिंग्स को एक्सपोज नहीं करना चाहता है। ग्रेट एल्डर कहते हैं तुम जो मेथड प्रैक्टिस करते हो ये फेंजुए है, राइट? ये सुनकर जियान कहता है आप क्यों पूछना चाहते हो? ग्रेट एल्डर कहते हैं मेरा फॉर्मेशन का पावर यहाँ पे खत्म हो गया है और इविल घोस्ट अभी तो इंज्योर है, मगर ये फ्यूचर में कॉफिन के अंदर हील हो सकता है और तब ये बाहर भी आ सकता है। ये कहते हैं तुम्हें बस हाँ और ना कहना है। इस पर जियान हाँ कहता है। ये सुनकर अब ग्रेट एल्डर काफी खुश होते हैं और अब गॉडेस याओजी के स्टेचू की ओर देखते हैं और कहते हैं ये हमारा ट्राइब की गॉडेस है। ग्रेट एल्डर कहते हैं मैं अब उतना पावरफुल नहीं रहा, मैं इस इविल स्पिरिट को खत्म नहीं कर सकूंगा। ये काम अब गॉडेस याओजी का स्टैचू कर सकता है, नहीं तो फिर ये हमारा फ्रेंड जियान कर सकेगा। इधर ही कहते हैं पहले जब ये यहाँ पे आए थे फिर ये इस इविल स्पिरिट को खत्म करने आए थे और क्लान के टोकन को हासिल करने आए थे पहले किंग के बॉडी से जो कि कॉफिन के अंदर है, मगर ये कर ना सके। एल्डर कहते हैं कि काफी रूमर्स हैं कि गॉडेस याओजी का कांटेक्ट दूसरे सेवन रियलम के मास्टर के साथ भी था, मगर ये सच नहीं है। गॉडेस याओजी का रिलेशन सिर्फ याओ क्लान और होली फ्लेम के साथ में ही था। एल्डर कहते हैं ये स्टेचू भी गॉडेस याओजी के द्वारा ही बनाया गया था, इसके अंदर उनका भी पावर हो सकता है। हालांकि काफी सालों के रिसर्च के बाद भी ये अब तक कुछ भी पता नहीं लगा सके हैं। ये सुनकर अब जियान कहता है कि ठीक है, और अब सियाओ ए के साथ जियान आगे जाता है और अब दोनों ही स्टेचू पे हाथ रखते हैं। एल्डर कहते हैं जबकि याओ जी रीइंकार्नेशन से रिलेटेड है फिर अपने रीइंकार्नेशन सील का यूज करो। जब सियाओ ए ऐसा करता है फिर Purple Flame निकलता है और अब एयर में काफी खतरनाक ऑरा फैलता है। Purple Flame के निकलते ही रीइंकार्नेशन सील सियाओ ए का और जियान का क्लान टैटू भी सामने आता है। ऐसा होते ही ये स्टैचू भी हिलने लगता है जैसे कि ये जिंदा हो गया हो, और जियान और सियाओ ए दोनों ही इस स्टैचू के अंदर खींचे चले जाते हैं। इधर एल्डर्स एक दूसरे के फेस को ही देखते हैं। यहाँ पर जियान और सियाओ ए दोनों ही डिसअपियर हो चुके हैं। ग्रेट एल्डर भी कहते हैं इन्हें जाने दो, मैं उम्मीद करता हूँ कि हम इस स्टैचू के सीक्रेट्स का पता लगा सकें। इधर ये दोनों ही एक स्ट्रेंज जगह पे आ जाते हैं। यहाँ पे सॉइल भी पर्पल कलर का है और इसके ऊपर Purple Flame के ट्रेसेस को भी फील किया जा सकता है। फ्लावर भी यहाँ पे डिफरेंट है। रीइंकार्नेशन सील सियाओ ए के माइंड पे काफी सेक करता है। तुरंत ही जो वेव्स आ रहा था इस वर्ल्ड के सेंटर से अब रीइंकार्नेशन के पावर से वापस आ जाता है और अब एक डिफरेंट सीन निकल कर सामने आता है। एक रोड निकल कर सामने आता है और ये रोड भी इस वर्ल्ड के एंड से कनेक्ट होता है।
और एंड में डिफरेंट कलर ऑफ लाइट को देखा जा सकता है। Fire elf, thunder elf, water elf और भी काफी सारे। इन स्टोन एल्फ के स्टेचू को देखकर ऐसा लगता है कि ये कुछ डिफरेंट थिंग को पॉजेस करते हैं। दोनों अब एक पर्पल राउंड प्लेटफॉर्म को देखते हैं जो कि यहाँ पे एयर में सस्पेंडेड है और इन प्लेटफॉर्म से एक वेव्स रिलीज होता है और एक फिगर निकलकर सामने आता है। इसे देखकर ये दोनों कहते हैं याओजी इस फिगर का पावर काफी ज्यादा है, इसके हाथों में पर्पल रूनेस का भी देखा जा सकता है। इन दोनों के सामने जो फिगर है इसके अंदर जो एनर्जी है ये कोई एक ह्यूमन का एनर्जी नहीं हो सकता है, एक गॉड का एनर्जी फील होता है। इस फिगर के पावर के इफेक्ट से जियान के बॉडी के अंदर इसका सोल पैलेस भी और इसका सोल भी ये दोनों काफी कांपते हैं। इसे देखकर अब सियाओ एक आता है मास्टर। हालांकि पर्पल फिगर किसी भी बात का परवाह नहीं करता और कहती है कि इस जगह पर तुम्हारा कोई काम नहीं है। इधर ये देखकर जियान का हार्ट काफी फास्ट बीट करता है और इसके बॉडी से फ्लेम रिलीज होते हैं जियान के हैवी शॉट और साथ ही एम्परर रिंग दोनों से एम्परर रिंग दोनों से काफी गोल्डन कलर लाइट इमिट होता है। इस तरह का फ्लक्चुएशन काफी ज्यादा खतरनाक है और ये रीइंकार्नेशन का पावर भी फील नहीं होता, मगर ये रीइंकार्नेशन के पावर से काफी आगे है और साथ ही काफी डिफरेंट है, जैसे कि एक नोबेल और रॉयल पावर हो। जियान इन गोल्डन लाइट्स में अब रिलाइफ फील करता है। सियाओ अभी अब जियान के पास आता है, एक आवाज आता है और कहता है बच्चे तुम्हें तो अच्छा फील करना चाहिए, याओ जी के कारण से तुम्हारे स्पिरिचुअल पैलेस अब ओपन हो चुका है और तुम अब होली रैंक के सोल पावर में लेट स्टेज में जा चुके हो। ये सुनकर अब जियान भी काफी सरप्राइज है और अभी कहता है thanks goddess. Next Jiyan check करता है और इसका स्पिरिचुअल पैलेस का सिक्स्थ फ्लोर ओपन हो चुका है। याओ जी एंग्री थी स्टार्टिंग में, मगर एम्परर रिंग से जो पावर रिलीज होता है ये ताओसे गॉड का पावर है और इसके कारण से ये भी शांत हो जाती है। ताओसे गॉड कहते हैं ये मेरा डिसाइपल है और साथ ही जियाओ क्लान का डिसेंडेंट है। ये सुनकर कि जियान ताओसे गॉड का डिसाइपल है, ये जोर से हंसती है कि तुम्हारा डिसाइपल। याओ जी काफी गुस्से में कहती है ये तुम्हारा डिसाइपल है, तुमने इसे क्या दिया है। फर्स्ट रियलम फेंजुए का और ये ब्रोकन हैवी स्वॉर्ड। इधर जियान और सियाओ ये दोनों ही इन दोनों को बातों को सुन रहे होते हैं। अभी इन दोनों के बातों को सुनकर क्लियर हो चुका है कि ताओसे गॉड जो कि एंशिएंट एम्परर गॉड हैं, यही होली किंग भी हैं जो पूरे वर्ल्ड में फेमस हैं। होली किंग यानी कि ताओसे गॉड कहते हैं हम इनका हेल्प कर सकते हैं, मगर ऐसा करने पे हमारे बारे में काफी लोगों को पता लग जाएगा। फर्स्ट वर्ल्ड वार के टाइम पे सभी का मेन एनिमी इविल रेस ही थे। उस टाइम पे काफी सारे पावरफुल क्लान और फोर्सेस भी सामने आए थे, मगर वो भी या तो मारे गए नहीं तो जियाओ क्लान के जैसे सील हो चुके हैं। याओ जी ये सुनती है और कहती है कि तुम्हारा मतलब है कि कोई पीछे छुप कर सभी थिंग्स को कंट्रोल कर रहा है। हालांकि इस बारे में अभी ये कहना पॉसिबल नहीं है कि कौन है और कौन नहीं है। इधर जियान कहता है कि सीनियर मैं आप तक कैसे आ सकता हूँ। ये कहते हैं अंडरवर्ल्ड और कहते हैं तुम्हें ह्यूमन वर्ल्ड के जो सेंटर में लोग हैं उनसे बचकर रहना होगा। लगता है कि मास्टरमाइंड इनके बीच से ही हो सकता है। होली किंग यानी कि ताओसे गॉड कहते हैं जब तक कि तुम्हारा पावर इनकारनेशन लेवल पर नहीं चल जाता, रीइंकार्नेशन लेवल की मिडिल स्टेज में, तब तक तुम थर्ड रैंक होली फ्लेम को टच भी नहीं कर सकते हो और न ही तुम्हें अंडरवर्ल्ड जाना है। अगर तुम इस लेवल पर नहीं जाते हो तो फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगे, फेंजुए के साथ भी नहीं। अब ये कहकर ये चले जाते हैं और कहते हैं मैं तुमसे अब अंडरवर्ल्ड में ही मिलूंगा। इनके जाने के बाद अब याओ जी कहती है मुझे योर मैजेस्टी बोलो। याओ जी कहती है मैं तुम दोनों का हेल्प करना चाहती हूँ, मगर मेरे पास मेरा बॉडी नहीं है और न ही मेरा पावर है। इनका बॉडी डार्क होली अबीस में है और ये जगह एक सेकंड रैंक का डेमन सप्रेसिंग लैंड भी है। ये कहती है कि इस बार मैं ज्यादा हेल्प नहीं कर सकूंगी।
मगर हाँ मैं एक टेस्ट तुम दोनों के लिए छोड़ देती हूँ। अगर तुम पास होते हो तो फिर तुम दोनों को कुछ रिवार्ड मिलेगा, नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। अब ये दोनों ये सुनकर टेस्ट का वेट करते हैं। इनका टेस्ट है कि इन दोनों को मिलकर इस इविल स्पिरिट को किल करना होगा, जो कि कॉफिन के अंदर में सील है, और उससे टोकन को लेकर आना है जो कि किंग के बॉडी पे है। अगर ये पास होंगे तो फिर सियाओ को इनका इनहेरिटेंस मिलेगा और जियान को एक रिपेयर मेथड मिलेगा जो कि जूस एंड ची है और ये सेकंड हाईएस्ट डिवाइन वेपन है इस पूरे ह्यूमन वर्ल्ड में। जियान ये सुनकर काफी खुश होता है। इसका हैवी शॉट का जो कि इसे डाउकी वर्ल्ड से मिला था, यहाँ इस डाउडी वर्ल्ड में इसका काफी बड़ा हिस्ट्री है। God killer ruler, god killer ruler काफी ज्यादा पावरफुल है। इसके कंप्लीट स्टेज में भी जियान इसे नहीं चला सकेगा। होली किंग इस गॉड किलिंग रूलर से एक ही मूव में इविल रेस को किल कर पाते थे। मैं तुम्हें इस गॉड किलर रूलर का रिपेयर मेथड दूंगी जिससे तुम इसे फुल्ली रिपेयर कर सकोगे। जियान भी जानता है कि इसका हैवी शॉट ब्रोकन है और ये अपने फुल पावर में नहीं है। हालांकि अभी जियान का हैवी शॉट अपने ओरिजिनल पावर में नहीं है, मगर एक बार जब ये आ जाएगा फिर इसका नाम भी पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में फैल जाएगा। इस गॉड किलर रूलर के अंदर में टोटल सेवन होल्स हैं और हर एक होल में एक होली फ्लेम जाता है जो कि इसके पावर को कंप्लीट करता है। याओ जी कहती है कि मैं तुम दोनों को कुछ समय के लिए रिइंकार्नेशन के पावर को दूंगी और तुम्हें कॉफिन के अंदर सेंड कर दूंगी। ये सुनकर अब जियान और सियाओ ये दोनों ही एक दूसरे को देखते हैं और सर हिलाते हैं। इधर कॉफिन के अंदर में ये इविल स्पिरिट काफी गुस्से में है, चिल्ला रहा है जब ये इस लाफ्टर बैटल में इंजर हो गया था तो फिर इधर जियान और सियाओ दोनों ही अब इस कॉफिन में जाते हैं। कॉफिन के ऊपर ब्लैक लिक्विड को भी देखा जा सकता है। इसके अंदर इविल स्पिरिट अपने पावर को रिकवर कर रहा है। इस समय में जियान के हाथ में इसका फायर लोटस ऑलरेडी फॉर्म है। डार्क पावर कॉफिन के ऊपर, डार्क पावर कॉफिन के ऊपर अब जियान के हाथों को देखता है। फायर लोटस ऊपर कॉफिन के डार्क पावर को डिस्ट्रॉय करता है। इविल स्पिरिट भी जियान और सियाओ के मूवमेंट को नोटिस कर चुका है और कहता है कि ये दोनों अंदर कैसे आ गए हैं। जियान के पैर से सिक्स फ्लेम रूनेस का लाइट इमिट होता है। सियाओ भी अपने रिइंकार्नेशन सील को यूज करता है। जियान अपने हाथों में अपने हैवी शॉट को कैरी कर रहा है। तुरंत ही अब जियान पैटर्न को एक्टिवेट करता है और एक बड़ा सा हैवी शॉट का इमेज बनता है ऊपर स्काई में, जो कि गोल्डन कलर का है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि इस रूलर के अंदर अभी इसके सिक्स होल में फ्लेम्स भर चुके हैं। जियान इस टाइम पे सियाओ के फ्लेम को भी यूज कर रहा है। जियान अपने गोल्डन हैवी शॉट से अटैक करता है। इधर इविल स्पिरिट भी नोटिस करता है और कहता है कि तुम मुझे किल करना चाहते हो, आसान नहीं है ये। इविल स्पिरिट के पास अभी और कोई भी चारा नहीं होता और ये पीछे की ओर हटता है और कॉफिन की ओर जाता है। इसके अंदर में पहले वाले एल्फ किंग का बॉडी है और इनके बॉडी पर ही टोकन भी है जो कि इन्हें चाहिए। गोल्डन कॉफिन में काफी सारे लाइन्स भी बने हुए हैं और इविल स्पिरिट इसके अंदर बड़े आसानी से आ जा सकता है। ऐसा लगता है कि ये अपनी इविल एनर्जी से इस कॉफिन के पावर को भी नष्ट कर चुका है। इधर जियान के हैवी शॉट से सिक्स होली फ्लेम का पावर बस्ट होता है। तुरंत ही अब अटैक से गोल्डन कॉफिन से इसके किनारे से डार्क लाइन गिरना स्टार्ट होता है। गोल्डन कॉफिन के अंदर में एल्फ किंग का बॉडी है। अगर ये अपने पावर्स इनके बॉडी पे कंट्रोल गेन कर लेता है तो फिर काफी प्रॉब्लम हो सकता है। ये जगह पहले एल्फ किंग के लिए रिफ्टिंग जगह था, यहाँ पे लाइट्स भी आया करता था, मगर इस इविल स्पिरिट के इविल पावर से अब ये जगह पूरे तरीके से डार्क वर्ल्ड में भी बदल गया है। हैवी शॉट का पावर अब इसके फुल पीक में नहीं है।
और ये ब्रोकन भी है, मगर सिक्स काइंड ऑफ फ्लेम से इसका पावर भी काफी इंक्रीज किया है। जियान अपने हैवी शॉट के पावर से और साथ ही इसके अंदर में six different kind of holy flame से ये अटैक करता है और अब ये कॉफिन के पावर को सप्रेस करता है, जो कि इविल स्पिरिट से पूरे तरीके से ब्लैक एनर्जी में बदल चुका है। गोल्डन हैवी शॉट से फ्लेम का पावर रिलीज होता है और बीम ऑफ लाइट में बदलकर कॉफिन के अंदर घुसने का ट्राई करता है। फ्लेम के पावर से पूरा ही डार्क स्पेस कांपता है और इविल स्पिरिट इसके पावर को एब्जॉर्ब करने के बाद अब ये काफी फूलना स्टार्ट करता है, जैसे कि अभी कुछ ही सेकंड में फटने वाला हो, जबकि इसके बॉडी के अंदर में काफी गोल्डन हैवी शॉट का फ्लेम पावर भर जाता है, फिर ये भी ब्लास्ट होता है। फाइनली अब ये भी खत्म होता है। इस टाइम पर जियान न्यू होली पैटर्न स्किल को सीखा है। कॉफिन के अंदर जो बॉडी है इसे एक क्रिस्टल क्यूब आता है, जियान इसे कैच करता है और अब जो भी यहाँ पे इविल एनर्जी है इसे इसके अंदर में सील करता है और अब एब्जॉर्ब करता है इस क्रिस्टल के अंदर में। इस क्रिस्टल क्यूब के अंदर में एक फोर्थ लेवल रीइंकार्नेशन का इविल स्पिरिट एब्जॉर्ब है। अब इस मैटर को हैंडल करने के बाद जियान सियाओ एक की ओर देखता है। यहाँ पे एल्फ क्लान के किंग के बॉडी में काफी बार अभी भी है। अगर इस तरह के पावर को एब्जॉर्ब किया जाए तो फिर कुछ भी हो सकता है। हालांकि सियाओ एक आता है, मैं ठीक रहूंगा, मेरे पास इनकारनेशन सील है, नेक्स्ट अब टोकन को लेना, बाकी तब जाकर ये चैप्टर भी पूरा हो जाएगा। जियान यहाँ पे पूरे इविल पावर को डिस्ट्रॉय कर चुका है, मगर इस कॉफिन के अंदर इसमें अभी भी थोड़ा बहुत इसका ट्रेसेस बचा हुआ है। जियान कहता है आगे का काम तुम्हारा है। नेक्स्ट अब सियाओ ए भी सर हिलाता है और ये गोल्डन कॉफिन की ओर आगे जाता है। ये कॉफिन भी अब ओपन होता है और इसके अंदर में डेड बॉडी है और इविल पावर से इतने सालों में इसका बोन्स तक भी सड़ गया है। जियान भी ये देखकर कहता है कि किंग का बॉडी पूरे तरीके से इविल पावर से बर्बाद हो चुका है। जियान कहता है मेरे लिए ये एक बेकार थिंग है, तुम इसे ले सकते हो, जब तुम रीइंकार्नेशन लेवल पे जाओगे फिर तुम्हारा काफी हेल्प करेगा। जियान अपने फ्लेम से इसके बोन्स को बर्न करना स्टार्ट करता है और इसे प्योरीफाई करने का भी। जियान जब इनके बोन्स को बर्न कर रहा था फिर ये इसके अंदर जो भी इविल एनर्जी था उसे भी बर्न कर रहा था और साथ ही जियान इनके मेमोरी के थोड़ा बहुत पार्ट को भी देख पाता है। जबकि जियान इनके बॉडी को प्योरीफाई कर ले तो फिर सियाओ ए इनके बॉडी को बैग में डालता है और इन्हें ग्रीट करता है। अब ये टोकन जो कि इनका रिंग है ये भी सियाओ ए कलेक्ट कर चुका है। इस समय बाहर में इस गोल्डन कॉफिन के बाहर फर्स्ट एल्डर और दो एल्डर मालिन और याओ गुई बाहर में है और ये कहते हैं कि तुम्हें इस कॉफिन को सील करना होगा और इसके अंदर से इविल फोर्सेस को आने से रोकना होगा। जब मालिन और याओ गुई दोनों अपने पावर का यूज कर अब इस कॉफिन को सील करने वाले थे, फिर ये फील करते हैं कि अंदर से कोई भी इविल पावर नहीं आ रहा है बल्कि जेंटल फोर्स आ रहा है। अंदर में डार्क वर्ल्ड का पूरा ही इविल पावर को जियान ऑलरेडी प्योरीफाई कर दिया है। याओ जी के स्टैचू के पास अब और भी डिफरेंट गैदर होता है, जैसे कि एक ड्रैगन हो, और अभी यहाँ पे फील होता है कि इविल और अभी नहीं रहा है। ये लोग भी सोचते हैं कि ये उन दोनों से रिलेटेड हो सकता है। इधर जियान और शियाओ ये दोनों सोचते हैं कि अब ये दोनों इस जगह से बाहर कैसे जाएंगे। याओ जी के पास में इतने में यहाँ पे आवाज आता है, तुम दोनों ने काफी अच्छा काम किया है, मेरा साथ आओ। अगर याओ जी ने गॉड किलर रूलर के पावर का अवेकन ना की होती और होली पैटर्न स्किल को ना दी होती तो फिर इस इविल स्पिरिट को किल करना और भी डिफिकल्ट हो जाता। दोनों यहाँ वापस से पर्पल वर्ल्ड में जाते हैं और इसके सेंटर में यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म है और नाइन एल्व स्टैचू भी है। यहाँ पे पर्पल मिस्ट फैलना स्टार्ट होता है। इस पर्पल मिस्ट के अंदर में एक Purple Flame है जो कि बर्न हो रहा है। इस Purple Flame को देखकर जियान के बॉडी के अंदर इतने सारे होली फ्लेम भी डर रहे होते हैं। तो इसका मतलब है कि ये एक होली फ्लेम है। जियान भी यहाँ पे सरप्राइज है एक होली फ्लेम को देखकर। इनके सामने जो फ्लेम है ये एक होली फ्लेम है जो कि टेंथ रैंक पे आता है रैंकिंग में, और इसे याओ जी Purple Flame स्पिरिट कहती है। इसका रियल नेम जियान फ्लेम है। हालांकि होली फ्लेम का स्पिरिट काफी डैमेज हो चुका है, तो इसे यूज करने से पहले होली फ्लेम स्पिरिट को हील करना होगा। जियान होली किंग का डिसाइपल है और सियाओ ए अब याओ जी का डिसाइपल है। याओ जी कहती है कि एक ही होली फ्लेम है, तुम दोनों को डिसाइड करना है इस बारे में और इसके स्पिरिट को भी हील करना है। सियाओ ए अब ये सुनकर कहता है ब्रदर जियान मैंने काफी थिंग्स को अचीव किया है, ये तुम्हारे ऊपर है। जियान कहता है ये होली फ्लेम याओ जी से रिलेटेड है और तुम इनके डिसाइपल हो, तुम्हारे पास इनका रीइंकार्नेशन सील भी है, तो तुम्हें इस फ्लेम को लेना चाहिए, ये तुम्हारे लिए काफी सही है। जियान जानता है कि सियाओ ए क्या सोच रहा है और ये इसे डांटता है। हालांकि सियाओ ए अभी भी कहता है मेरे पास रीइंकार्नेशन का सील है तो मुझे नहीं चाहिए। दोनों बहस करते हैं कि अब तुम रख लो नहीं तो तुम रख लो। लास्ट में सियाओ ए अपनी आंखों को क्लोज कर अब अपने ब्लू एनर्जी और रीइंकार्नेशन के पावर को मर्ज करना स्टार्ट कर देता है। ये देखकर जियान काफी गुस्सा होता है। अगर सियाओ इस फ्लेम को ले लेता है फिर ये पूरे वर्ल्ड में फ्यूचर में टॉप पे भी जा सकेगा। याओ जी भी इन दोनों को देखकर सोचती है कि इनके सामने होली फ्लेम है और एक दूसरे के साथ में तुम ले लो और तुम ले लो खेल रहे हैं। इसने भी सीन का उम्मीद नहीं किया था। इस टाइम पे सियाओ ए के माइंड में डाओ की वर्ल्ड का सीन याद आ रहा होता है कि कैसे डेमन फायर लोटस से इनका फायर स्पिरिट बना और जियान के साथ अपना जर्नी स्टार्ट किया। इन मेमोरी को याद कर अभी रोने लगता है। जियान इसे देखता है और ये भी इमोशनल हो जाता है। याओ जी भी यहाँ पे अभी सीन को देखती है और ये कहती है कि डोंट वरी, ये मेरा डिसाइपल है, मेरा सील के पावर से ये फ्यूचर में काफी ज्यादा पावरफुल बनने वाला है। याओ जी कहती है सियाओ के पास फेंजुए का बर्निंग जजमेंट नहीं है तो ये दो होली फ्लेम को सोलो नहीं कर सकेगा। इसके बॉडी में ऑलरेडी एक होली फ्लेम का एम्ब्रो है जो कि फ्यूचर में एक होली फ्लेम बनकर रेडी होगा। अब ये जियान को कहती है मुझे इस होली फ्लेम के स्पिरिट को रिकवर करने के लिए तुम्हारे हेल्प चाहिए होगा। ये कहती है कि मैं अपने फुल पावर का भी यूज नहीं कर सकती हूँ, ये मेरा सिर्फ एक स्पिरिट ही है। ये सुनकर जियान कहता है डोंट वरी, मैं फ्यूचर में second rank demon suppression land भी जाऊंगा। अब ये कहती है तुम अपने होली फ्लेम के सोर्स को रिलीज करो और आगे का काम मैं करती हूँ। जब जियान अपने होली फ्लेम के सोर्स को निकालता है फिर याओ जी जियान के सभी फ्लेम को देखती है और इसमें मूइंग का फ्लेम को देखकर कहती है कि इस होली फ्लेम का सोर्स आधा ही है, इसे तुम इसके ऑनर को क्यों नहीं देते। ये सुनकर अब जियान भी काफी सरप्राइज है कि इसे दिया जा सकता है, क्योंकि जब मूइंग रिवाइव हो रही थी तो फिर वो अपने आधे पावर को जियान के बॉडी में ही छोड़ दी थी और वो भी जानबूझकर, ताकि इसका पावर जियान का हेल्प कर सके। याओ जी कहती है कि ये हाल्फ ड्रैगन तुम्हें फ्यूचर में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। नेक्स्ट अब जियान अपने होली फ्लेम के सोर्स पावर का यूज करता है और अब इसे पर्पल सिल्क के फ्लेम पे डालता है। इससे अब ये होली फ्लेम हील होना स्टार्ट होता है। हालांकि जब ऐसा होता है फिर इस पर्पल होली फ्लेम से इविल पावर को भी फील किया जा सकता है। ऐसा लगता है कि इसमें प्योर हार्ट की इविल रेस का एक वेपन है, ये होली फ्लेम को सील किए हुए है। होली फ्लेम का पावर काफी ज्यादा होता है और ये तो टेंथ रैंक का होली फ्लेम है, इसे भी एक प्योर हार्ट से सील किया गया है। नेक्स्ट तुरंत ही याओ।
और जियान के होली फ्लेम को कंट्रोल करती है और अब होली फ्लेम पैटर्न का यूज़ करती है। होली फ्लेम पैटर्न से काफ़ी एनर्जी फ्लक्चुएट होता है और अब इधर डार्क रेड फैंटम कंडेंस होता है। जब ये डार्क रेड फैंटम आता है, इससे ही होली फ्लेम का स्पिरिट काफ़ी सालों से सफ़र कर रहा है। इससे ही होली फ्लेम का स्पिरिट काफ़ी सालों से सफ़र कर रहा था। एक डार्क रेड इविल पर्सन का फिगर बनकर निकलता है और ये कोई नॉर्मल पर्सन नहीं है। इविल रेस से इविल रेस से ये एक इविल गॉड का स्पिरिट है और इविल रेस के नॉर्मल इविल किंग और दूसरे से काफ़ी डिफरेंट होते हैं और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी होते हैं। ये इविल गॉड कहता है काफ़ी टाइम हो चुका है। तुरंत ही अभी आओ जी अपने होली पैटर्न से अटैक करती है। होली फ्लेम की इंजरी काफ़ी ज़्यादा है। इसके इंजरी को हील करने के लिए, इसके इंजरी को हील करने के लिए होली फ्लेम स्पीड को गाइड करना होगा, तब जाकर इसका पावर भी रिस्टोर हो सकेगा।